यूपी के सोनभद्र में हाथियों का आतंक देखने को मिला, जहां हाथियों के झुंड ने फसलों को नष्ट कर दिया। फसलों की नुकसान पहुंचाने से किसानों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। वहीं हाथियों का एक दल बभनी से सटे छत्तीसगढ़ के छापर में होने की सूचना भी मिली, तो दूसरा दल बीजपुर थाना क्षेत्र के कोडार गांव में होने की सूचना मिली, जिसके बाद वन विभाग की टीम इलाके में पहुंचकर उन्हें खदेड़ने में कामयाब हुई। और इस दौरान वन विभाग ने बताया कि सुग्रीम वैश्य की धान की फसल को हाथियों ने नुकसान पहुंचा है। वहीं ग्रामीण वन विभाग से फसल की क्षतिपूर्ति की मांग कर रहे हैं। uttarpradesh के lalita pur के कस्बा बिरधा में जल पंचायत के सीसी रोड डाला जा रहा है और सीसी रोड में बालू की जगह डस्ट का इस्तेमाल किया जा रहा है। साथ ही सीसी रोड मानक विहीन भी डाला जा रहा है। ठेकेदार ने सीसी रोड में कम सीमेंट गुणवत्ता विहीन बनाया जा रहा है, जिसके चलते स्थानीय लोगों ने विरोध किया और प्रशासन से जांच की मांग की।
कह रहे जिला पंचायत द्वारा ये रोड डल रहा है बमौरी बिरधा का, इसमें डस्ट डल रही है, बजरी बिल्कुल नहीं डल रही है और सीमेंट की मात्रा भी कम भी लग रही है, क्योंकि नहीं उस पर निंके देखा है तो पड़पड़ाटे की आवाज़ आ रही है। और ये कहना चाहता हूँ कि अगर डल रहा है तो पाँच साल के लिए डल रहा है तो कम से कम पाँच साल तक कुछ नहीं होना चाहिए। ये ऐसा तो रोड डले, ये पता नहीं कि आ, छः महीने।
भैया जो बमोरी बिरधा का जो जिला पंचायत से रोड डल रहा है, जिसमें बजरी ना लग के डस लगा रहे हैं और डस बिकस रही और दरिया से आ रहा ऊपर, ना लोच आ रहा और ना रोड सही ढंग से डल रहा है। और वो दो चार दिन में, महीना में, दो चार महीना में, साल के भीतर अगर मिट गओ तो फिर कोई सुनवे वाव नहीं है। जा प्रॉब्लम है भैया हम लोगों को, जी वजह से जो रोड।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आत्मनिर्भर भारत बनाने की बात कर रहे हैं। पीएम का ये कथन काम भी कर रहा है। लोग आत्मनिर्भर बनने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। murada bad के दिल्ली रोड मनोहरपुर स्थित एग्री क्लिनिक एग्री बिजनेस कृषि केंद्र पर इन दिनों गोबर से दिए बनाने का काम किया जा रहा है। साथ ही कृषि स्नातक विद्यार्थियों को भी जागरूक किया जा रहा है।
कारोबार बढ़ेगा।
क्या फ़ायदा है इसको इस्तेमाल करने से?
इससे इसके इस्तेमाल का जितनी भी राख होएगी तो पेड़ों में डाल सकते हैं, अपने घर के गमलों में डाल सकते हैं। यानी मिट्टी होती है तो वो तो बेकार जली जाती है, ये जल जलने के बाद में इसका मसाला बन जाता है।
किस चीज़ से बना रहे हैं आप ये?
ये गो गाय का गोबर है, मसाला पड़ता है इसमें। उसका आटा पीस के जब मिलाते हैं, तेल तेल लगाते हैं, इसलिए गुल्ले बनाकर इसमें और जो इसमें डालते हैं, ऐसा करते हैं।
मानते हो आने वाले दिनों में फायदा होगा?
हम्म। घर बैठे का घर बैठे का वो है।
ये गोबर से दिए जो भी हमारा गाय का गोबर है, हम उससे ये दिए बना रहे हैं। उस गोबर को हमारे मैथोलॉजी में उसको पवित्र माना जाता है और घरों में भी उसको लीपने और उसका वो हैगा। और अभी जो विशेष हमारे यहाँ समस्या हो रही है कि गाय अगर दूध नहीं देती है तो उसको सड़क पर छोड़ देते हैं और जिससे कि आवारा पशुओं की संख्या बढ़ती जा रही है और वो हमारे किसानों को भी नुकसान पहुँचाते हैं और शहर के लोगों को भी नुकसान पहुँचाते हैं। तो सरकार को भी जगह जगह गौशालाएँ वो स्थापित करनी पड़ रही हैं जहाँ पर उनको गौओं को रखा जाए। लेकिन गौ के दूध के अलावा इतने सारे उसके जो हमारे फ़ायदे हैं गौ गौमूत्र और गोबर से, हम उससे ही इतना अर्न कर सकते हैं कि वो गाय के लिए।
uttarpradesh के अमेठी में आयुर संजीवनी केंद्र का वर्चुअल माध्यम से आज उद्घाटन किया जाएगा। उद्घाटन के दौरान अमेठी सांसद और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, कैबिनेट मंत्री रविशंकर प्रसाद की उपस्थिति में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका उद्घाटन होगा। जिले के तेरह केंद्रों का उद्घाटन भादर के टीकर माफी से उद्घाटन की शुरुआत होगी। uttarpradesh में दबंगों का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है, जहां आए दिन चोरी, लूट, हत्या और बलात्कार जैसी मामलों को अंजाम दिया जा रहा है। एक ऐसा ही ताजा मामला यूपी के मुरादाबाद से सामने आया है, जहां मुगलपुरा थाना क्षेत्र में कुछ दबंगों ने एक परिवार के घर में घुसकर जमकर मारपीट की। मारपीट की पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। पीड़ित ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। जानकारी के मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और आगे की जांच शुरू कर दी है।
बात कुछ नहीं हुई कि हमारे मामू का जो लड़का है वो साला वो वहाँ पे आके हमारे मामू को धमकी दे रहा है और अपने छोटा भाई को बदतमीजी कर रहा है।
क्या नाम है? क्या नाम है साले का?
उसका अली नाम है और उनका वकार अली का बेटा है।
धमकी क्यों दे रहा? क्या क्या मामला है?
धमकी क्यों? अपनी बहन के चक्कर में बहनों की तरफ से। हमारे जो मामू हैं नानी से मिलने नहीं दे रहे, नानी से मिलने नहीं दे रहे, कह रहा है मैं पाँच साल बाद मिल रहा हूँ उनसे।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
और जबकि उनकी।
यूपी के lalita pur में यातायात माह मनाया जा रहा है, जहां पुलिस अधीक्षक कैप्टन एम एम बेग ने जागरूकता अभियान की शुरुआत की। यातायात नियमों के बारे में लोगों को जागरूक किया जा रहा है। पुलिस अधीक्षक ने लोगों को जागरूक करने के लिए संदेश देते हुए कहा कि नशा, नींद और तेज रफ्तार दुर्घटना के तीन आधार हैं। उन्होंने लोगों से सतर्कता बरतने और सुरक्षित रहने का संदेश दिया। साथ ही यातायात नियमों का पालन करते हुए वाहन चलाने की भी अपील की। घंटाघर पर जागरूकता कार्यक्रम का भी शुभारंभ किया गया।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।